एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि अपनी सेल्स को ट्रैक करना। आज की डेट में हमने कितना सेल किया ये हमें at the end of the day पता चल जाता है, लेकिन हर एंट्री के बाद आप इसे ट्रैक कर पाएंगे। हर सिंगल एंट्री को जब आप एक्सेप्ट कराते हैं तो आपका सिस्टम वहीं पर आपको दिखाएगा कि आपने आज तक टोटल सेल्स कितनी कर दी है आज के डेट में। चलिए इसको हम देखते हैं। पहले अपना डे बुक चेक करते हैं। डे बुक में कोई भी एंट्री नहीं है। पूरे साल की एंट्री देख लेते हैं। फर्स्ट अप्रैल से लेकर के फर्स्ट मार्च तक की मैंने कोई एंट्री की है तो यहाँ कोई भी एंट्री नहीं है, तो इसका मतलब सीधे सीधे हम एंट्री कर सकते हैं वाउचर में जा करके। चलिए तो फिर वाउचर में चलते हैं और एंट्री कर देते हैं। तो वाउचर में हमने यहाँ पर कैश में प्रोडक्ट को सेल किया। अब जैसे ही एंट्री एक्सेप्ट होगी वहाँ पर आपको दिख जाएगा कि कैसे कितने रुपए की सेल हुई है। अच्छा, डिफ़ॉल्ट गोडाउन का लेसन मैंने पीछे अपलोड कर दिया है, तो आप डिफ़ॉल्ट गोडाउन ले लीजिएगा। मुझे यहाँ गोडाउन सेलेक्ट करना पड़ रहा है, उस एंट्री के बाद आपको गोडाउन सेलेक्ट करने की आवश्यकता नहीं है। मैंने यहाँ पर 10 किलोग्राम की एंट्री की at the rate hundred rupees, यानी कि एक हज़ार रुपये की टोटल सेल्स एक्सेप्ट कराते ही आपको नज़र आ जाएगी। वाओ, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि आपकी जो आज की करंट सेल है वो वन थाउजेंड रुपीज़ दिखाई दे रही है। चलिए एक क्रेडिट सेल भी करके देते हैं, और जब आप क्रेडिटर का नाम सेलेक्ट करेंगे या पार्टी का नाम या कैश में, तो वहाँ पर उसका करंट बैलेंस भी आएगा। वेल, यहाँ ये एंट्री तो बिल्कुल खाली है, डे बुक में कोई भी एंट्री नहीं है, तो ये अमाउंट क्यों दिखा रहा है? क्योंकि हो सकता है आपने इसका ओपनिंग बैलेंस ऐड कर रखा होगा। बिल्कुल सही, यहाँ पर देखिए आपने ओपनिंग बैलेंस ऐड किया हुआ है, जिसकी वजह से वो अमाउंट वहाँ पर दिखा रहा है उसका क्लोजिंग बैलेंस। ठीक है, तो इन्हें प्रोडक्ट सेल कर देते हैं, सेम प्रोडक्ट सेल कर देते हैं, rice and godown at five K G, right, at the rate hundred rupees, और एक्सेप्ट करा देते हैं आज की टोटल सेल्स। आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये की सेल हो चुकी है आज दिन भर की। ठीक है, एफ टू डेट बदलते हैं और इसको ले चलते हैं सेकेंड अप्रैल पर। वेल, सेकेंड अप्रैल की जो सेल है वो जीरो है, क्योंकि आज हमने कोई सेल नहीं की है। तो यहाँ पर कैश लिया हमने और उसके बाद में प्रोडक्ट सेल कर दिया। कोई भी प्रोडक्ट आप सेल करते हैं तो यहाँ ले लीजिएगा गोडाउन का नाम। उसके बाद में मैंने यहाँ एंट्री कर दी 12 K G at the rate hundred rupees, entry accept करा देते हैं। तो आज की टोटल सेल्स आपको यहाँ पर दिख जाएगी। अब इसी पर हम बात करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ एक इंपॉर्टेंट चीज़ की चैनल पर मैंने अलग-अलग वीडियोस अपलोड कर दी हैं, salesman wise, sales executive wise sales, profit और आपका गोडाउन, डिफ़ॉल्ट गोडाउन, ये सब चीज़ें, रेडीमेड कोड आपको यहाँ मिल जाते हैं और कोडिंग आपको सिखाई भी गई है। तो अलग-अलग वीडियोस के माध्यम से आपको अलग-अलग चीज़ें सिखाई जा रही हैं, तो उनसे आप लोग अपनी लर्निंग को बेटर बनाते रहिएगा। ढेरों वीडियो हैं TDL से रिलेटेड और डे बाय डे वीडियो बढ़ती जा रही है। As per our commitment with you that daily at least one, कम से कम एक वीडियो तो आपको मिलेगी ही मिलेगी। और मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं आपसे कि वीडियो को शेयर जरूर करें, सब्सक्राइब चैनल को करना मत भूलिएगा। अब कोडिंग के बारे में बात करते हैं। अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं तो आपको पता है कि मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे नीचे, बिल्कुल नीचे आखिरी में आपको ब्लॉग लिंक मिल जाता है, जिस पर आपको कोड मिल जाता है, लेकिन सारे का सारा कोड आपको वहां पर नहीं मिलता है। कुछ कोड हम लोग वहां पर रोक देते हैं जो आपको वीडियो में ही मिल पाता है। एक बार डे बुक चेक करते हैं। डे बुक में एंट्री फर्स्ट अप्रैल सेकंड अप्रैल की सारी आ चुकी है, तो इसकी कोडिंग मैं आपको दिखाना चाहता हूं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि वो कोड जो आपको स्क्रीन पर नहीं मिलेगा यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वो कोड क्या है। लेते हैं एक छोटा सा कमर्शियल एड ब्रेक। जी हाँ, कमर्शियल एड ब्रेक के बाद में मैं आपको दिखा देता हूं कि वो कोड जो आपको स्क्रीन पर नहीं मिलेगा, और मैंने अपनी गलतियों से सबक लिया क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा कोड दे देता हूं स्क्रीन पर, तो मैं बहुत ज़्यादा कोड आपको नहीं दूंगा। ये दो लाइनें आपको कोड की ब्लॉग में नहीं मिलने वाली है, तो ये कोड आप यहाँ से कॉपी कर लेना। टाइपिंग मिस्टेक प्लीज़ प्लीज़ मत कीजिएगा, उसी की वजह से एरर आती है। तो ये दो लाइनें आप वीडियो से लीजिए और बाकी सारा आप ब्लॉग लिंक से ले सकते हैं। और अगर आपकी कोई रिक्वेस्ट है तो रिक्वेस्ट भेजिएगा ज़रूर, मैं उससे रिलेटेड कोड आपको बना करके दे दूंगा। टाइम लगता है थोड़ा, दो चार दिन के अंदर आपको वो वीडियो मिल जाती है, क्योंकि वीडियो हम शेड्यूल करते हैं कि आज कौन से टॉपिक पर बनेगा, आज कौन से टॉपिक पर बनेगा, कल कौन से टॉपिक पर बनेगा, तो उसी के अकॉर्डिंग टाइम लग जाता है। तो चलिए, मेरा लेसन जो है Tally Chapter 135 यहीं पर मैं कंप्लीट कर रहा हूं और अब बढ़ता हूं मैं 136 की ओर।
अब जब आपने TDL फाइल बना करके अपलोड करने का विचार कर ही लिया है तो उसके स्टेप को फॉलो करते हैं। हमारे पास जो कोड है, इस कोड को हमने कॉपी कर लिया। विंडो आर रन मेन्यू में जाकर के आप नोटपैड टाइप करेंगे और नोटपैड को ओपन करके या तो आप अपना फॉर्म कॉपी पेस्ट कर दीजिए या फिर टाइप कर दीजिए। इसके बाद फाइल को सेव कर दीजिए। सेव करते वक्त ध्यान रखें कि आपने सेविंग लोकेशन क्या दी हुई है। अगर आपको ये नहीं पता है तो फिर आप इस मेथड को फॉलो कीजिए। यहाँ पर मैंने फाइल का नाम रखा Z O N E zone और उसको मैंने कोई भी फॉर्मेट नहीं दिया, वो default dot T X T file type में सेव होगा। सेव कर देते हैं। ऊपर चलेंगे, ऊपर आप देखिए यहाँ पर Z O N E zone के नाम से फाइल सेव हो गई है। फाइल को खुला छोड़ते हैं, टैली पर चलते हैं। तो मैंने अपना टैली एक्सेस किया और टैली का कोई भी वर्जन आप इस्तेमाल कर रहे हैं उस पर इसी तरीके से बेहतरीन काम आप कर पाएंगे। जैसे ये लोड होता है आप अपनी कंपनी को ओपन कर लें। अगर आपके पास कंपनी नहीं है तो डायरेक्ट आप इसे अपलोड कर दीजिए, फिर कंपनी बनाने के बाद में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो यहाँ पर दो तरीके हैं। एक, आप ऑल्ट कंट्रोल टी का इस्तेमाल करें। आपके सामने एक TDL के लिए ऑप्शन है, राइट साइड में manage local TDL F4 button आ रहा है, आप यहाँ से क्लिक कर सकते हैं या फिर F4 प्रेस करेंगे। यहाँ पर आपको लोकल TDL के लिए येस ऑप्शन सेट रखना है और लिस्ट ऑफ TDL फाइल्स जो आपको यहाँ अपलोड करनी है उसका एड्रेस लिखना होगा। फाइल का एड्रेस ले लेते हैं। मैंने सब कुछ मिनिमाइज किया और ये जो मेरी फाइल है जोन, मेरे पास तो TDL की ढेरों फाइलें हैं तो उनमें से एक आपकी फाइल, उस पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ आखिरी ऑप्शन है ले लीजिए और यहाँ पर आपको मिलेगा एड्रेस लोकेशन, कॉपी कर लीजिए। मैंने कॉपी किया और कॉपी करने के बाद में इसे बंद कर देते हैं। टैली पर आते हैं और टैली पर मैंने यहाँ पर ऑल्ट कंट्रोल वी का इस्तेमाल किया। जी हाँ, कंट्रोल वी तो नहीं चलेगा, ऑल्ट कंट्रोल वी।
ये हमारी फाइल का एड्रेस आ चुका है, टाइप कर लीजिए या कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। बैकवर्ड स्लैश ऑब्लिक का इस्तेमाल कीजिए। फाइल का नाम Z O N E, compulsory चीज़ डॉट टी एक्स टी, फाइल का एक्सटेंशन लगाना कंपलसरी है। एक्सेप्ट करा दीजिए, एक्सेप्ट कराइए। स्क्रीन पर कोई भी एरर नहीं है, एक ही TDL आपने अपलोड की है तो नंबर वन दिखा रहा है। आप एक से ज़्यादा TDL भी अलग-अलग बना सकते हैं और उनको अपलोड कर सकते हैं। एस्केप करके गेटवे ऑफ टैली पर आइए, यहाँ पर आप क्लिक कीजिए अपने ऑप्शन पर, नीचे नया ऑप्शन राजीव TDL है, इस पर क्लिक कीजिए। जैसा आपने लिखा था वो यहाँ पर विजिबल है। Rajiv Mishra TDL फाइल। बदलाव करते हैं, कंटेंट में कुछ बदलाव करना है, ऐड करना है, रिमूव करना है, उसको यूज़ करते हैं। मैंने यहाँ से TDL फाइल डिलीट कर दिया, कंट्रोल एस किया और इसको ले जा करके टैली पर मुझे सिर्फ ऑल्ट कंट्रोल टी में एफ फोर करके कंट्रोल ए करना है, एस्केप, और यहाँ पर बदलाव आपको दिखाई देने लग गया। हाँ, अगर आप चाहें तो एफ बारह फंक्शन कीज में जाकर के भी अपने ऑप्शंस के अंदर काम कर सकते हैं। जैसे एडवांस कॉन्फ़िगरेशन है, एडवांस कॉन्फ़िगरेशन में आप चाहते हैं कि हाँ मुझे यहाँ से ऑप्शन लेना है तो यहाँ से ले सकते हैं, जनरल ऑप्शन लेना है तो जनरल ऑप्शन में भी जा कर के आप यूज़ कर सकते हैं और आपको TDL से रिलेटेड ऑप्शन भी मिलेगा यहीं पर। तो ऑल्ट कंट्रोल टी हमारे लिए आसान है, हम उसका इस्तेमाल कर लेते हैं। वैसे मैंने आगे रिफ्रेश TDL का बटन बना दिया है जिससे भी हम डायरेक्टली अपलोड करते हैं।